पिछले कई दिनों से किसान अपनी मांगों को लेकर दिल्ली की सीमाओं पर डटे हैं। किसानों को प्रदर्शन करते हुए 31 दिन गुजर गए हैं। किसानों से पिछले आंदोलन में जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं होने पर किसान काफी नाराज हैं, जिसके चलते एक बार फिर किसान आंदोलन करने को उतारू हैं। आज किसानों का राजधानी दिल्ली के रामलीला मैदान में जमावड़ा लगने वाला है। दिल्ली में कई जगह मांगों को लेकर तकरीबन 15 से 20 हजार किसान रामलीला मैदान में आज रैली करेंगे। ये रैली सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक चलेगी, जिसमें आम किसान भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने वाले हैं। पंजाब, हरियाणा और यूपी समेत 18 राज्यों से किसान आज दिल्ली कूच करेंगे। आपको बता दें कि दिल्ली के रामलीला मैदान में आज संयुक्त किसान मोर्चा की एक बड़ी kisan mahapanchayat होने वाली है। kisan mahapanchayat सुबह 11 बजे से शुरू होने वाली है। इस महापंचायत को देखते हुए दिल्ली पुलिस की ओर से राजधानी में सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त कर दिए गए हैं। किसान आंदोलन की कमान संभालने वाले संगठन ने किसानों और मजदूरों से बड़ी संख्या में दिल्ली आने की अपील की है। इसे देखते हुए पुलिस ने भी आसपास के इलाकों में बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की है, तो वहीं किसानों ने भी आने के लिए पूरी तैयारी कर ली है। दिल्ली पुलिस ने कुछ शर्तों के साथ kisan mahapanchayat आयोजित करने की मंजूरी दी है। पुलिस ने किसानों को 5000 से ज्यादा संख्या में एकत्र नहीं होने, ट्रैक्टर नहीं लाने और रामलीला मैदान में कोई मोर्चा नहीं करने को कहा है। महापंचायत के दौरान शरारती तत्व कोई गड़बड़ी फैलाने की कोशिश न करें, इसके लिए भी स्थानीय पुलिस के अलावा अर्धसैनिक बल वहां पर मौजूद रहेंगे। महापंचायत के दौरान कैमरों से भी निगरानी की जाएगी। इसके अलावा जरूरत पड़ने पर ड्रोन का भी इस्तेमाल किया जाएगा। तो वहीं उत्तर प्रदेश के नोएडा में किसानों के आंदोलन को लेकर सतर्कता बढ़ाई गई है। किसान अपनी मांगों को लेकर गुरुवार को धरना प्रदर्शन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम के दौरान गौतम बुद्ध नगर ट्रैफिक पुलिस की ओर से डायवर्जन किया गया है। किसानों की इस महापंचायत को लेकर भाकियू के पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष पवन खटाना ने ऐलान किया कि 14 मार्च को दिल्ली के रामलीला ग्राउंड पर एमएसपी कानून गारंटी को लेकर किसानों की महापंचायत होने जा रही है। भारतीय किसान यूनियन के दिशा निर्देशों के मुताबिक यूपी के सभी जिला अध्यक्ष और समस्त पदाधिकारी दिल्ली की ओर कूच करेंगे। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम के आसपास भी यातायात प्रभावित रहेगा। यातायात पुलिस के मुताबिक कार्यक्रम में तकरीबन साठ हजार लोगों के आने की उम्मीद है। इसके चलते इस पूरे क्षेत्र में दोपहर 12 बजे से रात 10 बजे तक यातायात पर असर पड़ सकता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।